देश की और द्योग एक रास्थानी मुंबई में कोविट के लगातार बढ़ते मामनों को देखते हुए रिलांस फाउंडेशन ने मरीजों के सेवा की अपने प्रया स्टेज कर दी की है ताकि लोगों को रहात मिले और सरकार की महामारी के विरुद जारी मुहिम को बल मिले कोविट के खिलाफ महराज सरकार और ब्रीन मिम्वाई कार्पोरेशन के साथ अपने सहयोग को और बढ़ाते हुए रिलांस ने चार नए कदम उठाने का फैसला किया है सरेल्चन रिलांस फाउंडेशन अस्पताल एनस्टी आई में 650 बैट की फैसिलिटी चलाएगा रिलांस फाउंडेशन 100 नए ICO बैट बना कर चलाएगी जो चरन बद तरीके से 15 माई 2021 से उपलब्द होने लगेंगे सरेल्चन रिलांस फाउंडेशन अस्पताल एक माई से 550 बैट की एक वाट का प्रबंदन संभाल लेगा ये 550 बैट इस वक्त भी मरीजों की उपलब्द में है इस तरह सरन रिलाइंस फाउंडेशन अस्पता तक्रीबंग 650 बैट का प्रबंदन संभालने लगेगा डॉक्टर और तरसो सहित फ्रेंड लाइन स्टाफ के 500 से 14 सदर से 2400 खंटे मरीजों की सहायता के लिए उत्रब्द होंगी इस प्रोजक्ट में काम आने वाले सभी चीजों जैसे कि ICO, बैट, मॉनिटर, वेंटिलेटर, सहित अनचिकित सा संबंदित, मस्तीनों और 650 बैट के खर्च का वाहन रिलाइंस फाउंडेशन करेगी पिछले साल मॉंबई में रिलाइंस फाउंडेशन और भ्रिन मॉंबई कॉर्परेशन ने मिलकर देश का पहला कोविट असपताल बढ़ाया था सवन हिल्स असपताल इसमें 225 बैट थी जिनमें से 25 आईसियो बैट सहीत 100 बैट का प्रबंदन सरेच अन रिलाइंस फाउंडेशन कर रहा है सवन हिल्स असपताल में अब 25 आईसियो बैट बढ़ाये जा रहे हैं इस तरह Reliance Foundation के प्रबंधर में 125 बेट हो जाएंगे जिन में से 45 आइसीओ बेट होंगे आपको बताद Reliance Foundation ने COVID के मरजों के लाज के लिए जो नए करदम उठाए हैं उनके बारे में संकर्टन की चेयर परसन नीता अंबानी ने कहा देश की सेवा के लिए Reliance Foundation सा दव तक पर रहता है COVID की महामारी का मुकाबला करने के लिए भारतवर्स को और मजबूत करना हम सब का करताव है बहत्रीन चीकित्सा सेवा परदान करते हुए हमाई डॉक्टर्स और फ्रेंट लाइन स्टाफ ने अथक प्रयासों के जर्गे कई मरीजों की चान बचाने में मदद की है सराचन रिलाइन्स फाउडेशन आस्पताल मुंबई सहर में 875 बैट का प्रवंदन संभाल कर महामारी का मुकाबला करने में मदद कर रहा है वो आगे भी ये कहते हैं कि ऑक्सिजन की कमी को देखते हुए हम रोज 700 मैट्रिक टन ऑक्सिजन गुजरात महारास दिल्ली मदर प्रदेश राजस्थान उत्रप्रदेश दमन दीव और नगर हवेली को निशुल को दे रही है साथ ही हम और मदद बढ़ाने के प्रयास भी कर रही है मुंबई और देश के लिए हर संभव मदद करने को लेकर हम कटीबद हैं मिलकर ही हम इस महामारी का मुकाबला कर सकते हैं कोरोना हारेगा इंडिया जीतेगा पिछले साथ रिलाइंस फाउंडिशन ने अनसेवा की तहत 5.5 करोड लोगों को भुजन कराया था ये दुनिया में अपने जैसा सबसे बड़ा कारिकरम था कोविट का मुकाबला करने के लिए रिलाइंस फाउंडिशन ने कुछ और कदम भी उठाई हैं जैसे मुंबई के देवनार में स्पन्दन हॉलिस्टिक मदर एंड चायल्ड केर हस्पताल में कोविट कीर फेसिलिटी बनाई सरैचन हस्पताल में BMC के साथ मिलकर मुंबई के हैश्वेटिट ट्रामा स्पताल में तस बैट का डैलसिस सेंटर भी स्थापित किया प्रोरीपोट आपिन